तो आज हम लोग बनाने वाले हैं one two three four cakes. तो सारे केक्स के प्राइस बताऊंगा, किस तरीके से बनाया वो भी बताऊंगा। सबसे पहला केक है हाफ़ के जी से थोड़ा सा बड़ा, मतलब सेवन फिफ्टी ग्राम्स के। तो गार्निशिंग की वीडियो आप लोग देखी होगी, तो उसमें गार्निशिंग के बारे में मैंने बताया है। पाइनएप्पल फ्लेवर का केक बनाया था और इसके ऊपर गार्निश लगा के गोल्डन स्प्रे का यूज़ किया हुआ। गोल्डन स्प्रे जो कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव आता है, तो केक के ऊपर लगाने पे इसका रेट भी ज़्यादा हो जाता है। तो भी इस केक का जो प्राइस आपको लोग को शॉक कर देगा, क्योंकि थ्री फिफ्टी रुपीज़ का ये केक है। सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से आप लोग को मैं बता दूं कि नो बेनिफिट्स है, बहुत ही नॉर्मल प्राइस का ये केक होता है, जिसमें हम लोग सिर्फ एक अलग डिज़ाइन देते हैं। दूसरा केक था वन के जी का डॉल केक, जो कि सेवन हंड्रेड रुपीज़ का स्ट्रॉबेरी फ्लेवर था। हर बार एक नया डॉल केक बनाना होता है मुझे, तो एक चीज़ें समझ में नहीं आता किस तरीके से डिज़ाइन क्रिएट की जाए, किस तरीके से कुछ एक नया लुक लाया जाए। तो मैंने यहाँ पे वाइट पिंक का कॉम्बिनेशन करते हुए स्टार नोज़ल का यूज़ किया हुआ है, मिनी स्टार नोज़ल। मैं अभी नोज़ल भी दिखा दूंगा आपको। तो सबसे पहले आप लोगों को ये देख लो कि हाफ राउंड मैंने यहाँ पे कवर किया एंड फिर उसके बाद one rupees only, one rupees only वाले जो हमारे का डॉल्स आते हैं, सॉरी फ्लावर्स आते हैं, वो मैंने यूज़ किया। फिर उसके बाद बटरफ्लाई लगा दिया, तो केक का लुक थोड़ा सा डिसेंट और थोड़ा सा चेंज हो गया। और इस वाले केक पे मैंने पहले वाइट ग्लेज़ यूज़ किया है। आप लोग हमेशा पूछते हैं भैया ये वाइट क्या है, वाइट ग्लेज़ है, वाइट ग्लेज़ रेडीमेड आता है, आप लोग के पास वो रेडीमेड नहीं है तो आप न्यूट्रल ग्लेज़ के अंदर थोड़ा सा वाइट कलर या थोड़ी सी व्हिप क्रीम डाल के भी वाइट ग्लेज बना सकते हो। न्यूट्रल ग्लेज के अंदर वाइट क्रीम डालकर, ठीक है, व्हिप क्रीम डालकर आप लोग बना सकते हो। उसके बाद इस केक का जो प्राइस था वो था थ्री हंड्रेड रुपीज़। अब हम लोग बनाने जा रहे हैं वन के जी चॉकलेट केक, और इस केक का जो प्राइस है वो है सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। और ये केक चॉकलेट फ्लेवर का था। साइड में मैंने ग्लेज़ का यूज़ किया है, गनाश का यूज़ नहीं किया है, जो भी एक डिफरेंट डिज़ाइन थी। और उसके बाद यहाँ पे दो आर्टिफिशियल फ्लावर का यूज़ किया, साइड में कुछ गार्निशिंग लगा दी। और I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए सबको take care and good bye.